तो स्वागत है आप सभी का gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में आप लोगों का टेंथ क्लास का उर्दू का बुक कंप्लीट हो जाने वाला है। जी हाँ, मतलब कि समझिए कि ये टेंथ क्लास के उर्दू का आखिरी वीडियो है। टोटल आप लोगों के टेंथ क्लास के उर्दू के drakhsha के किताब में 38 चैप्टर हैं। तो आज के इस वीडियो में 38 चैप्टर तक हम लोग कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि 36 चैप्टर तक मैं आप लोगों को इसके पहले वाले वीडियो में कंप्लीट करा चुकी थी। मात्र दो चैप्टर बचा हुआ था जो कि आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे और टोटल आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि टेंथ क्लास के उर्दू का drakhsha का बुक पूर्ण रूप से कंप्लीट। ये आखिरी वीडियो है और कहा जाता है कि अंत भला तो सब भला, ठीक है ना। तो आप लोग अंत एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से कीजिएगा ताकि सब कुछ भला हो। और हाँ, साथ साथ आप लोग रिवीजन करते रहिएगा। 38 तो कंप्लीट हो गया आज के इस वीडियो में, मतलब कि समझिए कि आज के इस वीडियो में टोटल उर्दू का बुक कंप्लीट। लेकिन याद रहने के लिए ज़रूरी है कि आप लोग रिवाइज़ करते रहें। आप लोग रिवीजन नहीं करते हैं तो आप लोग को याद नहीं होगा। तो याद होना ज़रूरी है और याद तभी होगा जब आप लोग रिवीजन करेंगे। तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ आज के इस वीडियो में तो आप लोग का उर्दू का बुक कंप्लीट हो जाने वाला है, लेकिन रिवीजन ज़रूर कीजिएगा, यानी कि फिर से चैप्टर वन से ज़रूर देखिएगा वीडियो, ताकि दोबारा हर एक चैप्टर में जो भी बातें बताई गई हैं, जो भी कंटेंट है वो आप लोग के माइंड में रिवाइज हो जाए, फ्रेश हो जाए, ताज़ा हो जाए। अब मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि जितनी मेहनत आप लोग फर्स्ट चैप्टर के फर्स्ट वीडियो को देखने में किए थे और जितना मेहनत करके आप लोग फर्स्ट चैप्टर पढ़े थे फिर से उतना ही मेहनत कीजिए, जी नहीं। मैं ये बोल रही हूँ कि फर्स्ट चैप्टर का आप लोग रिवीजन कीजिए। रिवीजन का मतलब ये हुआ कि आप चैप्टर तो पढ़ लिए हैं, अब वो चीज़ आप लोगों को ऑलरेडी याद है तो दोबारा उसका रिवाइज़ हो जाना चाहिए, ठीक है ना। और रिवाइज़ होने के लिए आप लोग क्या कर दीजिएगा, वीडियो की स्पीड बढ़ा लीजिएगा। आप अपने हिसाब से 1.5x कर सकते हैं, नहीं तो 2x कर सकते हैं, जिस हिसाब से आप लोग को लगे कि हाँ हमारे लिए इतना स्पीड ठीक है, उतना स्पीड करके आप लोग रिवाइज़ कीजिएगा, ठीक है ना। अब उतना आप लोग को फिर से दोबारा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है कि जिस तरह आप लोग चैप्टर वन पढ़े थे जितनी मेहनत करके फिर से अब दोबारा आप लोग उतनी ही मेहनत करके चैप्टर वन पढ़ेंगे, जी नहीं। रिवाइज़ करना है ना तो स्पीड बढ़ा कर रिवाइज़ करें, लेकिन हाँ रिवाइज़ ज़रूर कीजिएगा, रिवीजन ज़रूरी है। हर संडे को आप लोग कम से कम पाँच चैप्टर का रिवीजन कीजिएगा, ठीक है ना। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं चैप्टर नंबर 37 और 38 दोनों चैप्टर को आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे एकदम बेहतरीन ढंग से, एक भी क्वेश्चन इन दोनों चैप्टर से छूटेगा नहीं, आप लोग टेंशन फ्री रहे। और एक और बात स्टार्टिंग में मैं आप लोग को बता देना चाहती हूँ, 14 नवंबर यानी कि चिल्ड्रन डे से आप लोगों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का लाइव स्टार्ट हो रहा है। कम्युनिटी अगर आप लोग देखे हैं तो आप लोग को पता होगा, कम्युनिटी पोस्ट देखते रहिएगा। इसीलिए मैं बोलती हूँ कि कम्युनिटी पोस्ट देखते रहना ज़रूरी है, ठीक है ना। वहाँ पर मैं हाल ही फिलहाल में एक दो दिन हुआ कम्युनिटी पोस्ट करके बताई हूँ कि 14 नवंबर यानी कि चिल्ड्रन डे से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का लाइव स्टार्ट हो रहा है। आप लोग टाइमिंग कमेंट करके बताइए। बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे स्टूडेंट ने टाइमिंग कमेंट करके बताया था, लेकिन एक बार फिर मैं कम्युनिटी पोस्ट करूँगी पोल, मतलब ये वोटिंग करवाने के लिए। अब जिस भी समय पर ज़्यादा वोटिंग आएंगे उस हिसाब से देखा जाएगा कि कौन सा समय दी बेस्ट है लाइव क्लास के लिए, और उस समय को फिक्स कर दिया जाएगा। और मैं आप लोगों को बता दूंगी कि हाँ इतना बजे लाइव चलेगा, और डेट तो आप लोगों को पता चल गया है 14 नवंबर। याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव क्लास जो लाइव ऑब्जेक्टिव क्लास जो होगा, जो कि लाइव होगा, उसमें जुड़ना आप लोगों के लिए बेहद ज़रूरी है। किसी भी परिस्थिति में, किसी भी हाल में आप लोगों को लाइव क्लास में जुड़ना है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डायरेक्ट गलत होता है। और इतना ज़बरदस्त तरीके से मैं आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी ना, हर एक चैप्टर से जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो सकता है वो हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी। मतलब कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज़ देखने के बाद आप लोगों के एग्जाम में एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है। ये आप लोग अपने माइंड में बात बिठा कर रख लीजिए, ठीक है। चलिए अब ज़्यादा बात ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोहे जो सत-, सैंतीसवां चैप्टर है ना, 37 नंबर चैप्टर, इसका नाम है दोहे। मतलब कि इस चैप्टर में दोहा ही दिया गया है। वैसे आप लोग जानते हैं दोहा जो टॉपिक है ना, ये हिंदी का टॉपिक है। यहाँ पर आप लोग को उर्दू में भी पढ़ना है दोहा, ठीक है। और दोहा किसे कहते हैं मैं आप लोग को बताऊंगी। दोहा वैसे हिंदी का टॉपिक है और हिंदी में भी आप लोगों को जानना ज़रूरी होता है, लेकिन यहाँ पर अब उर्दू में दे दिया गया है तो उर्दू में भी जानना आप लोगों के लिए ज़रूरी है कि दोहा किसे कहते हैं। और इस चैप्टर में जो दोहा दिया गया है उसके प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं आप लोग को मतलब बताऊंगी, क्योंकि कोई भी दोहा उठाकर, दो दोहा उठाकर, कोई भी दो लाइन उठाकर दे सकता है और बोलेगा कि इसका तशरीह कीजिए, मतलब कि इसका मतलब बताइए, तो मतलब पता रहेगा तभी तो आप लोग लिख कर आएंगे ना। और प्लस इस दोहा के जो राइटर हैं वो है ज़फ़र गोरखपुरी। तो ज़फ़र गोरखपुरी के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है, इन सभी डिटेल्स को सबसे पहले हम लोग समझेंगे और तब मैं आप लोग को दोहा बताऊंगी कि दोहा किसे कहते हैं। तो समझिए, ज़फ़र गोरखपुरी जो है ना, इनकी पैदाइश हुई थी 5 मई 1935 ईस्वी को यूपी के गोरखपुर वाक़ बांसगांव तहसील के बदौली बाबू गांव में। ये थोड़ा लंबा चौड़ा एड्रेस दे दिया गया है, लेकिन आप लोग को इतना याद रखना है कि ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश 1935 को हुई थी। डेट भले भूल जाइएगा, लेकिन ये सन याद रखिएगा, 1935 में ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश हुई थी। और उत्तर प्रदेश के गोरखपुर, और गोरखपुर का एक गांव है बांसगांव, इसको याद रखिएगा, नहीं तो बेदौली बाबू गांव, ये क्वेश्चन पूछा गया, ऑप्शन में दिया रहता है बेदौली बाबू गांव, याद रखिएगा, ठीक है ना। तो ये दोनों याद रखना ज़रूरी है, दोनों ऑप्शन में दे सकता है, मतलब दोनों तो एक साथ नहीं देगा, लेकिन या तो ये देगा नहीं तो ये देगा, नहीं तो मतलब बांसगांव दे देगा नहीं तो बेदौली बाबू गांव देगा। तो जो भी दे आप लोग को सही टिक करना है। बात करें कि ज़फ़र गोरखपुरी को इतनी शोहरत क्यों हासिल हुई, मतलब कि ये शेर व शायरी में ये इतना मशहूर क्यों हुए, तो याद रखिएगा इनकी शेर व शायरी में मतलब मशहूर होने की और इतनी शोहरत हासिल होने की सबसे बड़ी खसूसियत, मतलब कि ज़फ़र गोरखपुरी जब शेर व शायरी करते थे तो इनकी शेर व शायरी की सबसे बड़ी खसूसियत थी क्लासिकल शायरी और जदीद शायरी के साथ किए गए इनके कई सालों के तजुर्बात, यानी कि इनके पास कई सालों का तजुर्बा था, प्लस क्लासिकल शायरी और जदीद शायरी, इन सभी के मिलान की वजह से काफ़ी मशहूर हो गए। इनकी शायरी में नया असलूब और फ़िक्र व एहसासात की नई ताजगी देखने को मिलती है। ये बहुत बड़ी बात थी। मतलब इनकी ये जो शेर व शायरी लिखा करते थे सब, ये भी खसूसियत थी कि ये जो भी फीलिंग्स को डालना चाहते थे अपने शायरी में, वो मतलब खुलकर अच्छे शब्दों का इस्तेमाल करते हुए और इनकी शायरी को पढ़कर एक तरह से ताज़गी का एहसास होता था। जो भी फ़िक्र व एहसासात थे, ठीक है, वो अपने ये शेर व शायरी में डाल दिया करते थे। मतलब साफ साफ उभर कर सामने आते थे इनके एहसासात, इनकी फीलिंग्स, जज्बात इनकी शायरी में दिखती थी, ठीक है ना। तो ये सारी क्वालिटी थी जिसकी वजह से ज़फ़र गोरखपुरी काफ़ी मशहूर हुए। और एक और मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि वजह थी इनके मशहूर होने का, वो ये कि इन्होंने बच्चों को भी नहीं छोड़ा, मतलब कि बच्चों के लिए भी शायरी लिखी थी, मतलब कि बच्चों के लिए इन्होंने दो किताबें लिखी शेर व शायरी की। पहला है नाच रे गुड़िया और दूसरा है सच्चाइया, और ये दोनों बहुत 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 ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, हर साल पूछे जाते हैं। याद रखना है आप लोगों को क्या कि ज़फ़र गोरखपुरी ने बच्चों के लिए दो मजमुआ यानी कि दो किताब लिखा था। पहला का नाम है नाच रे गुड़िया और दूसरा का नाम क्या है, सच्चाइया। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, सब्जेक्टिव में भी पूछ सकता है और ऑब्जेक्टिव में भी पूछ सकता है। क्वेश्चन पूछेगा कि ज़फ़र गोरखपुरी ने बच्चों के लिए भी मजमुआ लिखा, उनके नाम बताएं, ठीक है ना। अब आप लोगों को ये सब्जेक्टिव में पूछा जाएगा तो दोनों का नाम बता देना है, लेकिन अगर ऑब्जेक्टिव में पूछेगा ना तो इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा कि ज़फ़र गोरखपुरी ने बच्चों के लिए जो मजमुआ लिखा उसका नाम क्या है। ऑप्शन में इन दोनों में से कोई एक दिया रहेगा, उसको धीरे से टिक कर देना है। देख लीजिएगा, अगर नाच रे गुड़िया रहेगा तो उसको धीरे से टिक कर देना है, अगर सच्चाइया रहेगा तो इसको टिक कर देना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इनके सात मजमुआ यानी कि सात किताब का नाम दिया गया है आप लोग के बुक में। पहला है तीशय, दूसरा है वादिय संग, तीसरा है गोखरे के फूल, चौथा है चिराग चश्मे तर, पांचवा है आर पार का मंजर, छठा है ज़मीन के करीब और सातवां है हल्की ठंडी हवा। ये सातों क्या है, किताब है ज़फ़र गोरखपुरी के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिल्मी नग़मों, गज़लों और गीतों के साथ साथ काफ़ी तादाद में इन्होंने दोहे भी लिखे थे, ठीक है ना। फिल्मी न, फिल्म में नगमा नगमा लिखने का काम करते थे, प्लस गज़लें भी ये लिखे थे, बहुत ज़्यादा गज़ल लिखे थे और गीतों के साथ साथ इन्होंने काफ़ी तादाद में दोहे यानी कि दोहा भी लिखा था, ठीक है। अमेरिका, सऊदी अरब और यूएई जैसे मुल्क का इन्होंने दौरा किया था। ये अलग अलग जगह पर अलग अलग देश विदेश में गए थे। तो ये सारी बातें, और अमेरिका, सऊदी अरब, यूएई जैसे मतलब दूसरे मुल्कों में भी इनकी शेर व शायरी फैली हुई थी, ठीक है। तो ये हर एक डिटेल्स हो गया। राइटर जो हैं इनके इंतकाल के बारे में नहीं दिया गया है, एक मिनट ज़रा मैं देख लेती हूँ।
इसमें बताया नहीं गया है। जी हाँ, नहीं बताया गया है कि इनका इंतकाल कब हुआ। तो और अच्छी बात है, जब नहीं बताया गया है तो आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेगा भी नहीं। जो आप लोगों के बुक में दिया गया है ना, उसी में से क्वेश्चन पूछा जाता है, उससे बाहर नहीं पूछा जाता है। आप लोगों के बुक में नहीं बताया गया है कि ज़फ़र गोरखपुरी का इंतकाल कब हुआ, तो ये क्वेश्चन आप लोगों से नहीं पूछा जाएगा, टेंशन फ्री रहे, आज तक ऐसा नहीं हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ज़फ़र गोरखपुरी के बारे में तो सारा डिटेल्स हो गया। अब चलिए समझ लेते हैं कि दोहा किसे कहते हैं। ठीक है ना, दोहा को समझना इंपॉर्टेंट है। दोहा एक प्रकार का छंद है जिसके पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती है। उसी को तो क्या कहते हैं, दोहा कहते हैं। मतलब दोहा भी शेर और शायरी के अंदाज में ही लिखी जाती है, नज़्म यानी कि कविता की तरह ही लिखी जाती है। बस शर्त ये होता है कि मात्रा का ध्यान रखना होता है। पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्रा है और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होनी चाहिए। अभी मैं जो बोली मुझे पता है कि आप लोग को समझ में नहीं आया होगा, तो चलिए एकदम डीपली जाकर समझते हैं कि आखिर दोहा किसे कहते हैं। यहाँ पर मैं एक दोहा लिख दी हूँ। अब ये कैसे दोहा कहलाया, क्या है इसके पीछे का राज, समझते हैं कि क्यों हम इसको दोहा कह रहे हैं। ये सबसे पहले चरण को समझिए कि चरण किसे कहते हैं। इस दोहे को पढ़िए, तारे छू जुगनू पकड़, ये एक सेंटेंस है ना, तो इसको कहते हैं चरण। ये पहला चरण है इस दोहे का, ये जो पूरा दोहा है इस दोहे का ये पहला चरण है, यानी कि पहला सेंटेंस, पहला स्टेप है, पहला लाइन आप यूँ कह सकते हैं, पहला वाक्य, ठीक है ना। तो इस दोहे का ये पहला चरण हो गया। उसी तरह दूसरा चरण क्या होगा, रच सपनों के खेल, ये दूसरा सेंटेंस है ना, इस दोहे का ये दूसरा सेंटेंस है। पढ़ेंगे तो सबसे पहले तारे छू जुगनू पकड़ ही ना पढ़ेंगे, यानी कि ये पहला चरण हो गया। उसी तरह रच सपनों के खेल, ये हो गया दूसरा चरण हो गया ना। तो ये पहला स्टेप, ये दूसरा स्टेप, यानी कि पहला चरण, दूसरा चरण। और उसी तरह रात की इतनी उम्र है, ये हो गया तीसरा चरण। और चौथा क्या हो गया, दिए में जितना तेल, यानी कि ये हो गया फोर्थ स्टेप, यानी कि चौथा चरण। तो I hope आप लोगों को चरण समझ में आ गया होगा कि दोहे में चार चरण होते हैं, ठीक है ना, चार स्टेप होता है, जैसा कि यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा है। ये एक दोहा है और इसमें चार स्टेप आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं। तारे छू जुगनू पकड़, ये हो गया पहला चरण, रथ सपनों के खेल दूसरा चरण, रात की इतनी उम्र है तीसरा चरण, और दिए में जितना तेल ये चौथा चरण, ठीक है ना। अब समझते हैं कि पहले और तीसरे चरण में क्या तेरह तेरह मात्राएं हैं। अगर तेरह तेरह मात्राएं हैं तो समझिए कि एक दोहा है, मतलब कि पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होनी चाहिए और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होनी चाहिए। अगर है तो हम इसको दोहा कहेंगे, वरना नहीं कहेंगे, ठीक है ना। तो चलिए अब हम लोगों को मात्रा गिनना पड़ेगा। क्या गिनना पड़ेगा, मात्रा को गिनना पड़ेगा कि हर एक चरण में कितनी कितनी मात्राएं हैं। अब मैं आप लोगों को गिन कर बताती हूँ, तभी आप लोगों को विश्वास होगा, मुझे लगता है कि।
गिनते हैं मात्रा को। ये पहला चरण है ना, ये पहला चरण है, मैं लिख भी दे रही हूँ। ये दूसरा चरण है, ठीक है, ये तीसरा चरण है और ये चौथा चरण है। अब हम सबसे पहले पहले चरण की मात्राओं को गिनते हैं। यहाँ पर तारे लिखा हुआ है, तो इस तारे में जो ये ता है ना, ता कैसे बना है, तो प्लस आ से मिलकर बना हुआ है, यानी कि इसमें दो मात्राएं हैं, ता में दो मात्रा है। उसी तरह रे देखिए, रे कैसे बना है, र प्लस ए से मिलकर बना हुआ है रे, यानी कि इसमें भी दो मात्राएं हैं, तो दो दो चार हो गया। उसी तरह छू देखिए, छ है और प्लस ऊ है, बड़ा वाला ऊ, ध्यान रहे छोटा वाला ऊ को मात्रा में नहीं गिनते हैं, बड़ा वाला ऊ को गिनते हैं। तो इस छू में बड़ा वाला ऊ है, यानी कि छ भी है और ऊ की भी मात्रा है, यानी कि इसमें भी दो मात्रा है। उसी तरह जुगनू में देखिए, ये जो जू है ना, इस जू में ज प्लस ऊ है लेकिन छोटा वाला ऊ है, लेकिन छोटा वाला ऊ की मात्रा को हम लोग मात्रा नहीं लेंगे। यहाँ पर देखिए जू है, जू तो है लेकिन ज प्लस छोटा वाला ऊ से मिलकर बना हुआ है, यानी कि छोटा वाला ऊ को मात्रा में हम लोग नहीं गिनेंगे। यानी कि यहाँ पर जू तो लिखा हुआ है लेकिन इसमें मात्रा कितना है, एक ही है। छोटा वाला ऊ को मात्रा में नहीं गिनते हैं, बल्कि बड़ा वाला ऊ को गिनते हैं। जैसे कि यहाँ पर छू में बड़ा वाला ऊ था इसीलिए इसमें दो मात्रा, लेकिन जू में छोटा वाला ऊ है इसलिए इसमें सिर्फ एक मात्रा। उसी तरह ग देखिए, ग जो है ना इसमें एक मात्रा है, ठीक है। उसी तरह नू, न प्लस देखिए इसमें कौन सा वाला ऊ की मात्रा है, तो बड़ा वाला ऊ की मात्रा है, यानी कि इसमें दो मात्रा है। बड़ा वाला ऊ की मात्रा को गिनेंगे, छोटा वाला ऊ की मात्रा को नहीं गिनेंगे, ठीक है ना। तो दो दो चार दो छः दो आठ दो दस हो गया ना। उसी तरह देखिए प में एक मात्रा, क में एक मात्रा और ड़ जो है इसमें एक मात्रा। तो गिनिए तो टोटल दो दो चार दो छः सात आठ दो दस ग्यारह बारह तेरह, यहाँ पर टोटल कितने मात्राएं हो रही हैं? पहले चरण में तेरह मात्राएं हो रही है ना। तो मैं अभी क्या बताई थी, पहले और तीसरे चरण में तेरह मात्रा होनी चाहिए, तो पहले चरण में तो तेरह मात्रा हो गया। उसी तरह देखिए तीसरे चरण को भी गिन लीजिए, क्या इसमें भी तेरह मात्राएं हैं? चलिए गिन लेते हैं। रात लिखा हुआ है, र रा जो बना है वो र प्लस आ से मिलकर बना हुआ है, यानी कि इस रा में दो मात्रा है, तो में एक मात्रा है। की देखिए क प्लस ई से तो मिलकर बनी हुई है की, लेकिन इस की में छोटी वाली ई की मात्रा है और छोटी वाली ई की मात्रा को हम मात्रा में नहीं गिनते हैं, बड़ी वाली ई की मात्रा, ई की मात्रा को मात्रा में गिनते हैं। तो इस की में क प्लस ई से मिलकर की बना हुआ है, लेकिन इसको एक मात्रा लेंगे क्योंकि इसमें छोटी वाली ई है, बड़ी वाली ई रहती तब हम लोग क्या करते हैं, दो मात्रा लेते हैं, लेकिन यहाँ पर छोटी वाली ई है तो की में सिर्फ एक मात्रा लेंगे। उसी तरह ई, इस ई में सिर्फ ई ही दिख रहा है आप लोग को, यानी कि इसमें एक मात्रा, तो में भी एक मात्रा और नी आप लोग देख सकते हैं नी में जो है ना नौ प्लस ई से मिलकर बनी हुई है, लेकिन ई में बड़ी वाली ई है, यानी कि इस ये जो नी बनी हुई है इसमें नौ प्लस बड़ी ई है, ठीक है ना, और बड़ी ई को हम लोग मात्रा में गिनते हैं तो नौ प्लस ई यानी कि ये दो मात्रा से मिलकर बनी बनी हुई है नी। उसी तरह ऊ, में एक मात्रा, म में एक मात्रा, र में एक मात्रा, ठीक है। और है देखिए, है में ह है प्लस ए है, यानी कि है, इसमें भी दो मात्रा है। तो गिनिए टोटल कितना हो रहा है, दो तीन चार पाँच छः दो आठ नौ दस ग्यारह और ग्यारह दो तेरह, यानी कि इसमें भी कितनी मात्राएं हो रही हैं, तो तेरह मात्राएं हो रही हैं। तो पहले और दूसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं हो गई ना। अब उसी तरह अगर आप लोग दूसरे और चौथे चरण को गिनेंगे ना तो ग्यारह ग्यारह मात्राएं होंगी। गिन देती हूँ इसी बात पर मैं, र में एक मात्रा है, च में एक मात्रा है, सौ में भी एक मात्रा, प में भी एक मात्रा, और नौ जो है, नौ जो बना है नौ प्लस ओ से मिलकर बना हुआ है, यानी कि नो में दो मात्रा, के में भी दो मात्रा क्योंकि क प्लस ए से मिलकर बना हुआ है तो दो हो गया। फिर इसमें भी दो, खे में ख प्लस ए से मिलकर बना हुआ है तो दो मात्रा, और ल इसमें एक मात्रा है, ठीक है ना। तो गिनिए, एक दो तीन चार दो छः दो आठ दो दस एक ग्यारह, इसमें कितनी मात्राएं हो रही हैं, ग्यारह मात्राएं हो रही हैं, ग्यारह मात्रा होनी भी चाहिए। और उसी तरह चौथे चरण में भी ग्यारह मात्रा होनी चाहिए। चलिए गिनते हैं। दिए लिखा हुआ है, दी में देखिए इसमें एक मात्रा है। क्यों एक मात्रा है? क्योंकि द प्लस ई से तो मिलकर बनी हुई है दी, लेकिन बड़ी वा, बड़ी वाली ई से नहीं बल्कि छोटी वाली ई से मिलकर बनी हुई है, और छोटी वाली ई को हम लोग मात्रा में नहीं लेंगे। तो यहाँ पर दी में सिर्फ एक मात्रा होगा और ए है यानी कि इसमें सिर्फ एक मात्रा है। उसी तरह में है, म प्लस ए से मिलकर बना हुआ है, इसीलिए इसमें हम लोग दो मात्रा लेंगे। यहाँ पर सिर्फ ए था इसलिए हम लोग एक मात्रा लिए, और यहाँ पर में है यानी कि म प्लस ए से मिलकर बना हुआ है ना में, तो इसमें दो मात्रा, ठीक है। जी है, देखिए इस जी में कौन सा वाली ई की मात्रा है, छोटी वाली ई की मात्रा है, यानी कि सिर्फ एक मात्रा लेंगे। बड़ी वाली ई की मात्रा रहती तब ना हम लोग दो लेते, लेकिन यहाँ पर छोटी वाली ई है तो जी में एक मात्रा, तो में एक मात्रा, ना में नौ प्लस आ से मिलकर बना हुआ है यानी कि इसमें दो मात्रा, ते में भी दो मात्रा, तो प्लस ए से मिलकर बना हुआ है, और ल में भी एक मात्रा। गिनिए कितना हो रहा है टोटल, एक दो दो चार पाँच छः दो आठ दस और एक ग्यारह। कितनी मात्राएं हो रही हैं, ग्यारह मात्राएं हो रही हैं। तो क्या अब आप लोग इसको दोहा कहेंगे? देख सकते हैं इसके पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं हैं और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं हैं। और दोहा तो उसी को कहते हैं जिसके पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं, दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं हों। तो क्या हम लोग इसको दोहा कहेंगे? तो बेशक इसमें तो कोई शक ही नहीं है, इसको हम लोग दोहा कहेंगे। और ये शायरी के अंदाज में यानी कि नज्म जिस तरह से लिखी जाती है उसी तरह लिखी गई है। तारे छू जुगनू पकड़ सपनों के खेल, रात की इतनी उम्र है दिए में जितना तेल, ठीक है ना। तो बहुत ही अच्छे अंदाज में ये दोहा लिखा गया है और इसमें मात्राओं का ध्यान रखा गया है, इसीलिए हम इसको क्या कह रहे हैं, दोहा कह रहे हैं, ठीक है ना। तो अगर आप लोग को दोहा लिखना है तो इन सभी मात्राओं का ध्यान रखना पड़ेगा, यानी कि पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं रखनी पड़ेंगी और उसी तरह दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं रखनी पड़ेंगी। तो सोचिए दोहा लिखना कितना कठिन होता है, ठीक है ना।
और यही दोहा लिखा गया है Zafar gorakhpuri के द्वारा, यानी कि आप लोग के बुक में जो दोहा दिया गया है पढ़ने को, चैप्टर नंबर 37 में जो दोहा है वो Zafar गोरखपुरी का दोहा है और उसी में का पहला दोहा मैं बोर्ड पर लिखी हूँ, इसी को उर्दू में लिख दिया गया है। चलिए मैं आप लोग को स्क्रीन पर दिखा दे रही हूँ, आप लोगों को स्क्रीन पर शो हो रहा होगा इमेज। बस यही बात जो हिंदी में लिखा गया है ना उसको उर्दू में यहाँ पर लिख कर दे दिया गया है। तारे छू जुगनू पकड़ रस सपनों के खेल, रात की इतनी उम्र है दिए में जितना तेल। अगर आप लोग चाहें कि उर्दू में भी जोड़ लें हम लोग मात्राओं को तो जोड़ सकते हैं। ते में अलिफ जोड़ कर ता है यानी कि दो मात्राएं, रे रे बना हुआ है, रे में ये जुड़ा हुआ है यानी कि दो मात्रा है, इसमें भी आप लोग उर्दू में भी जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं यहाँ पर आप लोग को हिंदी में लिखी थी और हिंदी में समझाई क्योंकि आप लोग हिंदी उर्दू से बेहतर जानते हैं, हिंदी आसान है आप लोगों के लिए, इसीलिए मैं हिंदी में यहाँ पर लिखकर और मात्राओं को गिनकर बता दी, ठीक है ना, ताकि आप लोग को बेहतर तरीके से समझ में आए। चलिए अब बस इस ये जितने भी यहाँ पर दोहे दिए गए हैं ना, चैप्टर नंबर 37 में जितने भी दोहे दिए गए हैं, बस इसका मतलब आप लोगों को जान लेना है कि ये सभी दोहे का मतलब क्या है और फिर आप लोग का चैप्टर नंबर 37 कंप्लीट हो जाएगा। तारे छू जुगनू पकड़ रत सपनों के खेल, रात की इतनी उम्र है दिए में जितना तेल। यहाँ इस दोहे में Zafar गोरखपुरी कह रहे हैं कि तारे छू और ऊंचाइयों तक जा। रच सपनों के खेल का मतलब क्या, अपने सपनों का खेल रच, यानी कि कोई एक सपना देख लो, ठीक है, मतलब कोई भी एक अपना लक्ष्य सेट कर लो और उसके बाद से उस लक्ष्य को प्राप्त करने की मेहनत में लग जाओ, ठीक है ना। अब जितना हो सके मेहनत करो, अपने लक्ष्य को प्राप्त करो, तारों को छुओ, जुगनू तक पहुंचो, मतलब कि अपने लक्ष्य को प्राप्त करो, सफल इंसान बनो। जो भी तुम्हारा लक्ष्य है ना उसको तुम अचीव करो, जो भी तुम्हारा सपना है उसको पूरा करो, जो भी तुम सपना देखे हो ना, जो भी तुम तुम्हारा लक्ष्य है उस पर प्लानिंग करके मेहनत करके अपने लक्ष्य तक पहुंचो। रात की इतनी उम्र है दिए में जितना तेल। यहाँ पर बोल रहे हैं कि रात की उतनी ही उम्र होती है जितना दिए में तेल, ठीक है ना। इस लाइन के माध्यम से ये बताना चाह रहे हैं Zafar गोरखपुरी कि जो इंसान जितना मेहनत करता है ना उसके मेहनत के हिसाब से ही उसको सफलता मिलती है। अगर कोई व्यक्ति कम मेहनत कर रहा है तो उसके हिसाब से उसको सफलता भी कम मिलेगी। अगर वो ज़्यादा मेहनत कर रहा है, एकदम कड़ी मेहनत कर रहा है, दिन रात एक कर दे रहा है, देन उसको सफलता भी उतनी ही बड़ी मिलेगी। मतलब जितना आप मेहनत करेंगे उतनी ही आप लोगों को सक्सेस मिलेगी, जितना कम मेहनत करेंगे उतना कम, जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा, ठीक है ना। यानी कि आपकी जो सफलता है आपके मेहनत पर डिपेंड करती है। और बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि नहीं, सफल होना ये तो लक की बात है। जो लोग लक पर विश्वास करते हैं ना, तो समझिए कि वो इस दुनिया का सबसे बड़ा महाबेवकूफ़ इंसान है। अगर विश्वास करना ही है तो प्लक यानी कि अपनी मेहनत पर कीजिए। बहुत सारे लोग हैं जो कि सोचते हैं कि हमारे ज़िंदगी में तो हमारी किस्मत में नौकरी पाना लिखा ही नहीं था, इसी वजह से हमको नौकरी नहीं मिला।
साफ साफ जाहिर होता है कि उसने मेहनत नहीं किया है, क्योंकि अगर उसने मेहनत किया होता ना तो उसको अपने मेहनत पर विश्वास होता। इसीलिए मैं आप लोगों को कहती हूँ कि आप लोग मेहनत पर विश्वास कीजिए, अपने प्लक पर विश्वास कीजिए, लक पर नहीं। क्योंकि अगर आप लोगों का मेहनत जो है ना, आपकी जो प्लक है वो कड़ी है, यानी कि अगर आप कड़ी मेहनत करते हैं, दिन दुनी रात चौगुनी करके मेहनत करते हैं, तो आपकी मेहनत ही खुद आपके किस्मत को मजबूर कर देगी आप लोगों के सफलता में शरीक होने के लिए। मेहनत इतनी दबा कर कर दीजिए, इतनी कड़ी मेहनत कि आपके किस्मत को भी मजबूरन चल कर आना पड़े आपकी सफलता में शरीक होने के लिए। किस्मत कोई मायने नहीं रखती, अगर आप मेहनत करते हैं, मेहनत मायने रखती है। जिस पर्दे में झांकिए बस एक तेरा रूप, क्या बादल में बूंदिया क्या सूरज में धूप। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जहाँ पर भी देखो ऊपर वाले तेरा ही रूप नज़र आता है। जिस पर्दे में झांकिए बस एक तेरा रूप दिखाई देता है, क्या बादल में बूंदिया और क्या सूरज में धूप। यानी कि बारिश की जितनी भी बूंदें हैं उनमें भी और सूरज की किरणें हैं उनमें भी चारों तरफ जो है ना तेरा ही रूप दिखाई देता है। हद से अधिक ज़िंदगी सच पूछो तो रोग, आगा पीछा सोचते बूढ़े हुए लोग। यहाँ पर बोला जा रहा है कि वो लोग जो हमेशा कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है, संजीदगी में रहते हैं, आगे पीछे सोचते रहते हैं, अगर ये संजीदगी हद से ज़्यादा बढ़ गई ना तो समझिए कि ये एक रोग यानी कि बीमारी हो गई है। इसी वजह से ज़्यादा आगे पीछे नहीं सोचना चाहिए। डिसीज़न जो है ना सोच समझ कर एक बार ले लो, अब उसके बाद से डिसीज़न लेने के बाद आगे पीछे नहीं सोचा जाता है। वही यहाँ पर बोला जाता है कि बोला जा रहा है कि आगा पीछा सोचते बूढ़े हुए लोग, और इसी तरह आगे पीछे सोचते हुए लोग बूढ़े हो जाते हैं, इस बीमारी के साथ वो ख़त्म भी हो जाते हैं, इस दुनिया से चले भी जाते हैं। भूखी भेड़ के जिस्म में बस चरवाहे को दूध दे या ताजिर को ऊन। यहाँ पर बोला जा रहा है कि भूखी भेड़ है, उसको भूख तो लगी है, लेकिन अब उसको कौन खाना खिलाए? खाना वही खिलाएगा जिसको उस भेड़िए से फ़ायदा हो। जैसे कि मान लो जिसको भेड़िए का दूध चाहिए तो वो उसको अपने पास रखेगा, उसको खिलाएगा पिलाएगा, या फिर भेड़ से अगर जिसको ऊन चाहिए, जिससे मतलब भेड़ से जिस इंसान को फ़ायदा होगा वो उसको रखेगा और खिलाएगा पिलाएगा। इस दोहे के माध्यम से ज़फ़र गोरखपुरी ये बताना चाह रहे हैं कि जब लोगों को दूसरे इंसान से काम होती है ना, फ़ायदा होती है, तभी वो लोग दूसरे इंसान से बात करते हैं, उनका रिस्पेक्ट करते हैं, सम्मान करते हैं, ठीक है ना, और उनसे घुल मिल कर रहते हैं। वही बात यहाँ पर बोला जा रहा है। जाकर बैठे चार पल किन पेड़ों के पास, ज़फ़र हमारे भाग में शहरों का बनवास। यहाँ पर बोल रहे हैं ज़फ़र गोरखपुरी कि ज़फ़र हमारे भाग में शहरों का बनवास है, हम जाकर किन पेड़ों को किन पेड़ों के पास बैठे, यानी कि हमारा गांव हुआ करता था जहां पर पेड़ हुआ करते थे और पेड़ों के पास जाकर हम बैठा करते थे, लोग भी वहां पर इकट्ठे होते थे और हमसे बातें किया करते थे। पहले के लोगों में अपनापन था, लोग एक दूसरे से बातचीत करते थे, सुख दुख की बातें होती थी, ठीक है। मैं पेड़ के पास बैठा रहता था, वहाँ पर भी बहुत सारे लोग इकट्ठा होते, बातें होती थी, और जो लोग गैर थे, कि गैर लोग भी हमसे बात किया करते थे, ठीक है, जो हमको जानते भी नहीं थे वो भी सुख दुख पूछ लिया करते थे। लेकिन ज़फ़र हमारे भाग में ये शहरों का बनवास लिख दिया गया है। शहर में आ गया हूँ और यहाँ पर एक दूसरे से कोई बातचीत ही नहीं करता, ठीक है ना। अपने काम से काम रखो। जो भी आप, अगर आपको घर से निकल कर कुछ खरीदने जाना है, जाकर जो भी काम है बाहर करके फिर वापस अपने रूम में आ जाइए, किसी से कोई मतलब नहीं होता है। ये एक तरह से वनवास यानी कि जंगल की तरह है शहर, ठीक है ना। वही बोल रहे हैं कि हमारे भाग में क्या लिखा है, शहरों का वनवास। ले आते बाजार से सुख के लम्हे चंद, पैसों से मिलता कहीं जो मन का आनंद। यहाँ पर बोल रहे हैं ज़फ़र गोरखपुरी कि अगर बाजार में सुख का लम्हा, खुशी मिलती, सुख मिलता ना पैसों से, तो मैं भी जाकर कुछ चंद लम्हों को खरीद कर ले आता, यानी कि खुशी के सुख के लम्हों को खरीद लाता। पैसों से मिलता कहीं जो मन का आनंद, अगर मन का आनंद, मन की खुशी अगर पैसों से मिलती तो मैं भी खरीद कर ला देता, लेकिन अफसोस ये चीज़ पैसों से नहीं मिलती है, ठीक है ना। शिक्षा हो या फिर कुछ भी, मतलब जो भावनाएं हैं ना उसको खरीदा नहीं जा सकता है। वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि सुख के लम्हे या फिर मन का आनंद है ना, अगर ये बाज़ार में मिलता तो मैं भी खरीद कर ला लेता, लेकिन अफसोस ऐसा नहीं है। इससे बढ़कर और क्या रिश्तों की पहचान, गिरे कुल्हाड़ी पेड़ पर और मैं लहूलुहान। बोल रहे हैं कि इससे बढ़कर रिश्तों की पहचान क्या हो सकती है कि जब पेड़ पर कुल्हाड़ी गिरती है ना, यानी कि जब पेड़ को काटा जाता है ना, तो ऐसा लगता है कि मैं लहूलुहान हो गया, यानी कि लगता है कि मुझको काट दिया गया है, यानी कि लगता है कि मुझ पर कुल्हाड़ी गिर गई है। तो इससे बढ़कर रिश्तों की पहचान और क्या हो सकती है। रात पर आए देश की हर सपना बर्बाद, जुगनू सा चमका करे माँ का आशीर्वाद। बोल रहे हैं कि अगर रात को कोई जाता है पराए देश में, ठीक है ना, दूसरे देश में, वहाँ पर तो कोई अपना नहीं होता है, अकेले रहो, ठीक है ना। और वहाँ पर जाने के बाद सब कुछ नया नया होता है, कोई अपना नहीं होता है, लेकिन उस वक्त जो हमें साहस, जो हिम्मत देता है ना, वो और कुछ नहीं, माँ का आशीर्वाद ही देता है, यानी कि जुगनू सा चमका करे माँ का आशीर्वाद। जब हम कहीं दूसरे जगह जाते हैं, दूसरे पराए देश में यानी कि विदेश में जाते हैं, तो उस वक्त कोई हमारे साथ नहीं होता, ठीक है ना। तो उस वक्त साहस और हिम्मत कहाँ से मिलता है? माँ के आशीर्वाद से ही मिलता है। और माँ का आशीर्वाद जो है ना, जुगनू सा चमका करता है। बच्चे टीवी देखकर खुश तो हुए जनाब, दुख लेकिन इस बात का है बेवा हुई किताब। यहाँ पर बोल रहे हैं कि बच्चे टीवी देखकर खुश तो हो गए, लेकिन दुख इस बात का है कि किताबें जो है ना वो बेवा हो गई हैं, ठीक है ना, यानी कि किताबों से पढ़ने लिखने वाला कोई नहीं है, किताबें बेवा हो गई हैं। क्या चिंतन क्या चेतना, भोर अपनी न साँझ, कंप्यूटर के काल में सब बंजर सब बाज। यहाँ पर बोल रहे हैं कि अभी के ज़माने में, अभी के जनरेशन में जितने भी लोग हैं, ठीक है ना, उनको क्या ही बताया जाए, वो भोर ना समझ रहे हैं और ना साँझ समझ रहे हैं। क्या है, कैसा चिंतन है और कैसी चेतना। कंप्यूटर के काल में जो है ना, अभी का कंप्यूटर का काल बोल रहे हैं, कंप्यूटर के काल में सब बंजर सब बाज हो गए हैं, ठीक है ना, ना भोर रहे समझ रहे हैं ना साँझ समझ रहे हैं। यानी कि अभी के ज़माने के लोग जो है ना, रात को बारह बजे सोते हैं और सुबह को बारह बजे उठते हैं, जबकि साँझ को ही सो जाना चाहिए और भोर में ही उठ जाना चाहिए। और भोर की जो हवाएँ होती हैं ना, सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होती हैं।
ठीक है ना, ज़रूरी होती है। तो यहाँ पर बोल रहे हैं ना भोर, अभी के कंप्यूटर के काल में जितने भी लोग हैं वो भोर और सांझ को नहीं समझ रहे हैं और इसीलिए और इसीलिए सभी लोग बंजर और बाज होते जा रहे हैं, ठीक है ना। सभी लोगों का शरीर शरीर में तरह तरह की बीमारियाँ हो रही हैं, ठीक है। शरीर पहले के लोग पहले के लोग आप लोग देख सकते हैं अस्सी नब्बे साल तक जी जी, जी जाते थे। यहाँ तक कि अभी जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ पर एक ऐसे व्यक्ति हैं जो कि एक सौ ग्यारह साल के हैं, सोचिए एक सौ ग्यारह साल। पहले के ज़माने के लोग नब्बे सौ साल तक जी जाया करते थे। अभी देखिए अभी के ज़माने में लोग मुश्किल से साठ साल तक जी रहे हैं, साठ मतलब साठ सत्तर साल तक जी रहे हैं। और पहले के ज़माने में लोग अस्सी नब्बे यहाँ तक कि सौ साल तक भी जी जाया करते थे, ठीक है ना। तो ये बहुत बड़ी बात थी। तो यहाँ पर फाइनली हो गया चैप्टर नंबर 37 कंप्लीट। अब चलिए मैं आप लोगों को 38 जो है ना, ये एक गीत है, ठीक है, लिखे हैं सलाम मछली शहरी, यानी कि ये गीत सलाम मछली शहरी द्वारा लिखी गई है। और इस गीत को पढ़कर मैं आप लोगों को हर एक लाइन का मतलब समझा दूंगी। वैसे ज़्यादा ये टफ नहीं है, आप लोग खुद से भी पढ़ सकते हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जानना सलाम मछली शहरी के बारे में। जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है ना, चलिए उन सभी डिटेल्स को मैं आप लोगों को समझा देती हूँ और तब इस गीत को फटाफट पढ़कर हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। वैसे ज़्यादा ये टफ नहीं है। समझते हैं सलाम मछली शहरी जो है ना, इनका असल नाम, रियल नेम जो है वो है अब्दुल सलाम, अब्दुल सलाम। और इनके इनकी पैदाइश हुई थी एक जुलाई उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को और यूपी के जौनपुर के एक कस्बा मछली शहर में, मछली शहर में इनकी पैदाइश हुई और इनका नाम था अब्दुल सलाम। इसी वजह से ये सलाम मछली शहरी के नाम से मशहूर हो गए। और इनके वालिद का नाम था अब्दुल रज़ाक और दादाजी का नाम था मोहम्मद इस्माइल, याद रखना है, ठीक है ना। सलाम मछली शहरी की नज़्म की बात करें तो इनकी दो नज़में आप लोगों के बुक में दी गई है, यानी कि दो कविता। पहला है सड़क बन रही है और दूसरा है पीतल का सांप। गीतों का भी मजमुआ दिया गया है, यानी कि गीतों के किताब का नाम दिया गया है। पहला है पायल, दूसरा है बाज बाजू बंद खेल जाए और तीसरा है तीन हीरे। ये तीनों क्या है, गीतों के किताब है। उसी तरह इनकलाबी नज़मों का भी मजमुआ दिया गया है। वैसे ये मैट्रिक का इम्तहान में फ़ेल हो गए थे और फिर ऐसा नहीं है कि आगे पढ़ाई किए थे, यहाँ तक कि यूनिवर्सिटी तक जाकर पढ़ाई किए थे, तो लेकिन पहली बार ये मैट्रिक का एग्ज़ाम दिए थे ना, ये तो उसमें फ़ेल कर गए थे। और फिर इनका दिलचस्पी जो है ना सियासत में भी रहा था, पॉलिटिक्स में, और इनकलाबी नज़में भी लिखे थे। जैसे कि देखिए देख लिखा हुआ है मेरे नगमे, इनकलाबी नज़मों का मजमुआ यानी कि किताब का नाम क्या है, मेरे नगमे, याद रखिएगा। चौदह साल की उम्र में यानी कि उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में इनकी पहली नज़म जो है ना नैरंग ख्याल ये प्रकाशित हुई थी, याद रखना है। सलाम मछली शहरी की पहली नज़म का नाम क्या है, नैरंग ख्याल, जो कि उन्नीस सौ पहली नज़म यानी कि पहली कविता नैरंग ख्याल है, जो कि उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में प्रकाशित हुई थी, शाये हुई थी। और कितने साल की उम्र के थे उस वक्त? तो ये चौदह साल की उम्र के थे। अगर बात करें उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में इनको, इनके दूसरे मजमुए की, तो इनके दूसरे मजमुए यानी कि दूसरे किताब का नाम था वसीयतें, याद रखना है। इनका इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी को लाहौर में ही, ठीक है ना। उन्नीस सौ तिहत्तर में लाहौर में इनका इंतकाल हो गया। बस इतना ही डिटेल्स दिया गया है Salam machhli shehri के बारे में। अब चलिए जो गीत है ना, इस गीत को मैं आप लोग को पढ़कर बता देती हूँ। लिखा हुआ है कि जमुना की लहरें उठती है, कुछ कहती कुछ गाती है और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती है। जमुना की लहर के ऊपर लिखा गया है, यमुना नदी जो है ना उसकी लहर के ऊपर ये लिखा गया और बोला जा रहा है कि यमुना की यानी कि जमुना की लहरें जो है ना वो उठती है, कुछ कहती हैं कुछ गाती है और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती है। यानी कि लहरी लहरें जो है उठती है और फिर नीचे गिरती हैं, फिर उठती है फिर नीचे गिरती है, तो इससे जो आवाज़ निकलती है ना, ऐसा लगता है कि जमुना की लहरें कुछ कह रही हों, कुछ गा रही हों और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती हैं, ठीक है ना। क्या जाने क्या कह जाती है आकाश के हंसमुख तारों से, क्या जाने क्या सुन जाती है इस दुनिया के नज़ारों से। यहाँ पर बोल रहे हैं Salam machhli shehri कि क्या जाने ये जो जमुना की लहरें हैं ये आकाश के हंसमुख तारों से क्या कह जाती हैं और क्या जाने क्या सुन जाती है इस दुनिया के नज़ारों से। यानी कि जब लहरें ऊपर नीचे करती हैं, ऊपर उठती है और नीचे गिरती हैं, तो ऊपर उठती हैं तो पता नहीं आकाश के हंसमुख तारों से ये क्या कह जाती हैं और फिर नीचे आती हैं, ठीक है, फिर ऊपर उठती हैं और क्या जाने क्या सुन जाती हैं इस दुनिया के नज़ारों से, ठीक है। जमुना की लहरें उठती हैं, कुछ कहती कुछ गाती हैं और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती हैं। शीशे से भी नाजुक लहरों पर कितनी परछाई पड़ती है जब ताजमहल कुछ कहता है, मुमताज़ की सूरत हंसती है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि शीशे से भी नाजुक ये जो जमुना की लहरें हैं ना, इन पर पता नहीं कितनी परछाई पड़ती है। यानी कि उस लहर के आसपास जितनी भी चीज़ें हैं उनकी परछाई, उनका इमेज उस लहर पर पड़ता होगा। वही बोला जा रहा है कि न जाने कितनी परछाई जो है ना इस शीशे से भी नाजुक लहर पर पड़ती है और जब ताजमहल कुछ कहता है मुमताज़ की सूरत हंसती है। यानी कि ताजमहल से ही तो होकर जमुना की नदी जाती है ना, तो वही बोला जा रहा है कि ताजमहल की जब परछाई उन लहरों पर पड़ती है ना, यानी कि ताजमहल का इमेज उस लहर पर पड़ता है, तो ऐसा लगता है कि ताजमहल भी कुछ कह रहा हो और मुमताज़ की सूरत हंसती हुई लगती है। यानी कि ऐसा लगता है कि मुमताज़, आप लोग जानते हैं ताजमहल के बारे में किसने बनवाया था ताजमहल को, बताइए तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और किसके लिए बनवाया गया वो तो पता ही चल गया, मुमताज़ के लिए बनवाया गया था। बनवाने वाले कौन थे ये आप लोग बताइएगा कमेंट में, ठीक है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जमुना की नदी के नदी में नदी की जो लहरें हैं उन लहरों के ऊपर ताजमहल का प्रतिबिंब पड़ता है, यानी कि परछाई पड़ती है, इमेज पड़ता है, तो ऐसा लगता है कि ताजमहल कुछ कह रहा हो, क्योंकि लहरें ऊपर नीचे करती हैं और जब परछाई ताजमहल की लहरों पर पड़ती है तो आवाज़, परछाई तो पड़ती है प्लस लहरों की आवाज़ भी सुनाई देती है, तो ऐसा लगता है कि ताजमहल कुछ कह रहा हो और मुमताज़ की सूरत जो है ना हंसती हुई दिखाई देती है। जमुना की लहरें उठती हैं, कुछ कहती कुछ गाती है और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती हैं।
मैं इन लहरों पर भेजूंगी जीवन के हज़ारों ख्वाब अभी, यह आंसू या नाजुक कलियाँ या चांदनी या महताब अभी, आशाएं फना होकर भी जहाँ कुछ अमृत रस बहाती हैं, जमुना की लहरें उठती हैं, कुछ कहती और कुछ गाती हैं और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती हैं। यहाँ पर एक औरत है जो कि कह रही है कि आशाएं फना होकर भी जो उम्मीदें हैं ना वो ख़त्म हो जाती हैं, फिर भी कुछ अमृत रस बहाती रहती हैं और मेरे ज़िंदगी के जो भी ख्वाब हैं, मेरे ज़िंदगी के जो भी सपने हैं, ये नाजुक कलियाँ, ये चांदनी, ये महताब, मैंने ज़िंदगी में जो भी अच्छे पल गुजारे हैं और जो भी मेरे ख्वाब जो अधूरे रह गए हैं, उन सभी हज़ारों ख्वाबों को मैं इन लहरों के साथ भेज देना चाहती हूँ, ताकि इन लहरों को जब अपनी मंजिल मिल जाए ना, उस वक्त हमें भी अपनी मंजिल मिल जाए, यानी कि हमारा भी ख्वाब पूरा हो जाए। मतलब कि जमुना की नदी कहीं से अगर निकली है, ये लहरें उठी हैं, तो कहीं ना कहीं जाकर इनका एंड तो होगा, कहीं ना कहीं जाकर ये मिलेंगी तो कहीं। तो वही बोला जा रहा है, वो औरत कह रही है कि मैं भी इन लहरों के साथ अपने ख्वाबों को भेज देना चाहती हूँ, जो भी मेरे हज़ारों ख्वाब हैं इन लहरों के साथ भेज देना चाहती हूँ, ताकि इन लहरों को जब अपनी मंजिल मिल जाए तब हमारी भी मंजिल मिल जाए। जमुना की लहरें उठती हैं, कुछ कहती कुछ गाती हैं और गाते गाते सपनों की दुनिया में खो जाती हैं। क्या ये टफ था? बहुत ही ज़्यादा आसान था, ये आप लोग खुद से भी पढ़ सकते थे। तो चलिए यहाँ पर फाइनली हो गया चैप्टर नंबर 38 कंप्लीट। अब आप लोग ऑब्जेक्टिव के लिए इंतज़ार कीजिए, जैसा कि डेट मैं आप लोग को बताई दी हूँ 14 नवंबर, टाइमिंग भी बहुत जल्द बता दिया जाएगा। 14 नवंबर के दिन आप लोग एकदम समय पर जो भी टाइमिंग बताया जाएगा उस समय पर एकदम बी रेडी रहिएगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का लाइव करने के लिए, ठीक है ना। लाइव क्लास में अटेंड करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और मुझे लगता है कि आप लोग यहाँ तक अभी स्क्रीनशॉट नहीं लिए हैं तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए फाइनली आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। आप लोगों का बुक तो कंप्लीट हो गया उर्दू का, 38 चैप्टर तक तो था और टोटल कंप्लीट हो गया 38 चैप्टर तक, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि उर्दू का drakhsha का बुक जो है ना वो पूर्ण रूप से ख़त्म। तो इसी बात पर अगर आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए ना तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे, अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितने भी आप लोग के छोटे बड़े भाई बहन हैं चारों तरफ शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।